नमस्कार आप देख रहे हैं tips for health और आज किस वीडियो में हम बात करेंगे immunity power बढ़ानी के विश्या में जियां दोस्तों दोस्तों बहुत से लोगों की रोग प्रितोदक छमता बहुत जादा कमजोर होती है बहुत जल्दी सर्दी जुखाम हो जाता है मौसम जैसे ही बदलता है उनको सर्दी जुखाम हो जाता है तो ये कहीं न कहीं indication होता है आपकी रोग प्रितोदक छमता जो है आपी कमजोर हो गई है या फिर अगर कोई चोट लग जाती है तो उसको ठीक होने में काफी समय लगता है या फिर जल्दी जल्दी बीमार पढ़न या पाचन तंत्र कमजोर होना इस सारी चीजें जो है कहीं न कहीं indicate करती है कि आपका रोग प्रितोदक छमता जो है वो कमजोर हो गई है तो आज किस वीडियो में हम आपको एक ऐसा उपाय बताने वाले हैं जिससे कि आप अपनी रोग प्रितोदक छमता को बहुत ही है जो कि हमारे शरीर के लिए वास्तों में बहुत ही ज्यादा रापकारी होता है और यह हमारे शरीर की सभी विहन प्रकार की जो बीमारियां होती है उनको दूर करने की छमता रखता है जहां दोस्तों और सबसे बड़ी चीज आवला में रोग प्रितोदक छमता बढ़ाने है और उसे आधा चमच आधे गिलास पानी में मिला कर उसको रात भर रख देना है और सुबह खाली पेट उसे पी लेना है या फिर अगर आप यह ऐसा नहीं कर सकते हैं तो आप पतंजली का या फिर किसी भी कंपनी का आप आवला का जूस ले आईए और उसे कम से कम 15 ml की मा आपका हमोगलोबिन बढ़ेगा आपकी हड्य भी मजबूत हो गी आपके चहरे मी बाल भी मजबूत होंगे तो दोस्तों आवला बहुत ही गुणकारी और शदी अगर शदी इसको कहें तो कोई मतलब गलत चीज़ नहीं होगी यह वास्तों में एक बहुत ही अद्बूत और लोग तो दोस्तों को और सरदी की सा और मॉज़ु करें बल्कुल मार्केट तो जदी आ आप मार्केटसे कंगेए तो आप मेला'S कोह सकते हैं अब किसी भी मोप सेवन करं आपने के बिद्स के रूप में करें चाइभी के बनाएं कोका लुग करते हैं साथ ही आपकी रोग पर तो उद्रक्षमता अम्यून्टी पावर बहुत ही ज्यादा बूस्ट हो जाए आशा करते हैं आपको वीडियो पसंद आया है और वीडियो पसंद आया तो इसको लाइक कर देएगा चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल न भूलिएगा तब तक के लिए स्वस्त रहें और मस्त रहें नमशकार